हर्याणा के सेमनोहरलाल ने आज प्रेस कांफरेंस की और इस दोरान उन्होंने आर्थिक मंदि से लेकर हर्याणा में आने वाले वक्त में होने वाले निवेशों को लेकर चर्चा की और क्या कुछ कहा सेमनोहरलाल ने देखे प्रदेश बर की बहुत सी योजनाएं उनको तो फॉलो करी रहे हैं और उनको जो योजनाव बनती है उसको सबसे जल्दी सनिसल से पहले लागू करने वाला कई चिजों में हर्याना प्रदेश है वहीं स्टेट की और से भी हमने जो योजनाएं बनाई हैं खास करके गरीब परिवार जिनकी आये वार्षिक एक लाग ऐसी जार रप्या से कम हैं ऐसे परिवारों को सुईधाएं ज़दा ज़दा हम दें छे जार रप्या उनकी सोशल सेक्यूरिटी के नाते भुशी की योज ज़दा रप्या अलग से दी है ताकि इसका लाग इसके लिए सबी परिवारों का रिस्टेशन हो रहा है और एक परिवार समझधी योजना के नाम से इनको ये पैसे की डिस्टिविशन होगी मैं समझता हूं कि निवेश के नाते भी अच्छा निवेश असी जार प्रोड रपे से उपर का निवेश हो चुका है और बाकी जो MOUs हैं उनके से लगातार हमरे जो relationship managers हैं हर एक MOU के साथ हमारा एक कोई अधिकारी करमचारी अधिकारियों में से एक व्यक्ति को हमने relationship manager लगाया हुआ है कहीं कुछ कठनाईयां किसी की जमीन की आती है किसी की कोई प्रा agreement हुआ है ये किसी भी पांच साल के पहले पेड़ में कभी इतना नहीं हुआ है बांड जारी करने के लिए सारजनिक बैंकों को सतर हजार क्रोड रुपय उपलब्द कराया है जिससे पांच लाख क्रोड रुपय के बांड या चलनी धी जिसको कहते हैं चलनी धी जारी की ज कर से अप्रूव की गी अप्लिकेशन जो उसके अलिजिबल हैं तो उन ऐसे स्ताव्य हजार अलिजिबल लोगों में से ब्यासी जार लोगों को यह हमने काम दिया और उसमें लगभग आधे लोग ऐसे हैं जो काम देने के बाद एक समय पूराने से पहले ही नोकरियां कहीं पा गए तो उसमें से वो विड़ा करके छोड़के गए हैं ताकि दूसरी जगा पर काम मिल गए आज भी 40,000 से उपर लोग इनकों 100 गंटा प्रती महिना काम दे करके और 7,500 रप्या ग्रेजुएट्स को और 9,000 प्या पोस्ट ग्रेजुएट्स को यह देते हैं और इसमें भी जहां अनमप्लाइमेंट की बात आती है तो इस लेवल के लोग मुझे लगता कि बहुत ज़्यादा अब अनमप्लाइड नहीं हैं चोंकि अगर अनमप्लाइड होते तो इसमें आकर कि उनका रेजिस्टेशन जरूर होता